हेलो गाईज वेलकम टो आवर यूट्यूब चैनल मॉम्स बेबी गाईज आज हम बात करने चाह रहे हैं कि हमें नवजाश इशू की देखबल कैसे करने चाहिए गाईज आप मेरे ये वीडियो शुरू से लास तक जुरू देखना मेरे चैनल को लाइक अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो नीचे रेट कलर के सब्सक्राइब को क्लिक करना बेल आइकन को दवाना ताकि आपके पास मेरे वीडियो का टाइमनी नोटिफकेशन पहुन सक कि गाईस हम बात कर रहे थे कि नवजाश इशू की देखबल कैसी करने चाहिए काईस क्या होता है जब हम फर्स टाइम यूम बने चाह रहे होते हैं तो हमें समझ ही नहीं आता कि हमें अपने बेबी की कैसे देखबल करनी है तो उसके लिए सबसे पहले यह जरूरी है कि पहला चाहिए अगर आपका बेबी सो रहा है तो आप उसको उठा कर भी फिर देख सकते हैं सकिंड़ी ही आता कि काईस आप अपने बेबी को डगार जूरूर दिलवाएं जब आपका बेबी दूद्र पी लेता है तो आप उसको डगा तो अपने कंदे पर लगाकर अच्छ कि कई बरीcience क्या होता है कि फटा वाड दूठ निकालता है तो से क्या होता है जो उसकी भार वली गयस होती है दूठ पी 세ज वह कोई प्रॉप्रम नहीं है बद अगर का बेबी प्रॉपर जो दूठ पी OR ऐसी को सारवगे पस्तिए निकालता तो वो वौमेट होता है इसने आप उसको डगार चलूरती लाएं थर्ड पॉइंट यहां पर यह आता है कि काईस आप अपने बेबी की नापी की नाल की प्रॉपर देख पाल करें जब तक वो नाल नहीं उतर जाती है आप उस पे पानी बिल्कुल भी टेच ना होने दें और आप उसको खुद से उतारने क कोशिश मत करें नाल खुद से ही 3-4 दिन बार हफते बार अपने बेबी की आपकी उतर जाएगी फॉर्थ पॉइंट यहां पर यह आता है काईस कि आपको अपने बेबी के डेली मसाज करनी चाहिए मसाज आप खूद करें जा आपका कोई फैमिली मेंबर करें आपकी सी प् आप दिन में एक बार बेबी को चुरूर नहलाएं जब तक उसके डाल नहीं उतरती आप उसको प्रॉपर स्पॉंच करें कॉटन से जा पर कोई कॉटन की कपड़े से 6 पॉइंट यहां पर यह आता है कि काईस आपको अपने बेबी की नेल्स की केर कैसे करनी है क्या होता है जब हमारा बेबी बॉन होता है तो कई बर उसके नेल्स बहुत बड़े होते हैं तो आप उसके हाथ पर मिटनस डाल सकते हैं या फिर आफ्टर वन मंथ बीबी के लिए जो स्पेशल नेल कटर्स आते हैं बीबी फ्री जैसे की मीनी का बीबी होग का चिको कई ब्रैंड के न सारी रलेक्टिव में बेबी से मिलने आते हैं तो आप उनको बेबी के घरदन के नीचे हाथ कर ही पकट़ाएं कहते हैं कि तीन मीने तक बच्चा जो टो अब गरदन संबाल नहीं पाता है तो आपको अपने बेबी के घरदन के नीचे हाथ लखना बहुत ज़रूरी है और जब भी आप किसी बेबी को किसी के हाथ में पकड़ाते हैं तो उन्हें बोलें कि आप अपने हैंड अच्छे से वाश कर लें नी तो आप सैनेटाइजर रखें उन्हें सैनेटाइजर दें थाकि वह उनके हाथ जो हैं वह अच्छे से साफ हो और आपके बेबी को वह अच्छ देनी है फिर्स्ट टू मन्स बेबी जो प्रॉपर सोता है तो आप उसको प्रॉपर सोने दे नाइन पॉइंट यहां पर यह आता है आप अपने बेबी के लिए किस टाइप के प्रड़क्ट यूज़ कर रहे हैं जैसे कि अगर आपका बेबी बॉटल से फीड ले रहा है तो आपको अच्छी बॉटल ही यूज़ करने होगी ब्रैंडिट बॉटल यूज़ करने होगी उन्हें दिन में दोपस टूलाइस करें जब आप उसको स्ट्रिलाइस करते हैं जो आप लिक्वेड यूज़ कर रहे हैं वो अच्छे ब्रैंड का यूज़ करें अगर आप अपने बेबी के जो कपरेट डिटरजेंट यूज़ करते हैं तो आप बड़ो वाला डिटरजेंट बिल्कुल मत यूज़ करें आप उसक झाल झाल